प्राचीन भारत में एक राजा होता था जो अपनी प्रजा का ध्यान रखता था। राजा की मृत्यु के बाद उसका उत्तराधिकारी शासन करता था। इस प्रकार राजाओं का वंश और विरासत दोनों आगे बढ़ते थे। हालाँकि आज के समय में राजशाही खत्म कर दी गई है, लेकिन अभी भी कुछ ऐसे परिवार ऐसे हैं जो अपने पूर्वजों की विरासत को ज़िंदा रखे हुए हैं। इन परिवारों की अपनी अलग पहचान है। आइए हम इस वीडियो में ऐसे ही कुछ भारत के मौजूदा शाही परिवारों के बारे में जानते हैं। मेवाड़ राजवंश सबसे पुराने राजवंशों में से एक है। मेवाड़ राजवंश को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा। कई संरक्षकों के बाद साल उन्नीस सौ चौरासी में उदयपुर के श्री जी अरविंद सिंह मेवाड़ को इस राजवंश का छिहत्तरवां संरक्षक बनाया गया था। ये राजघराना आज भी अपनी बेशुमार दौलत के लिए जाना जाता है। उदयपुर स्थित महाराणा मेवाड़ चैरिटेबल फाउंडेशन के अध्यक्ष और प्रबंध ट्रस्टी के रूप में श्री जी अरविंद सांस्कृतिक विरासत का संरक्षण कर रहे हैं। अरविंद सिंह राजा होने के साथ साथ एक सफल बिजनेसमैन भी हैं और H R H group of hotels के मालिक भी हैं। महाराजा अरविंद सिंह की शादी गुजरात के कच्छ की राजकुमारी विजयराज से हुई है। उनकी दो बेटियाँ और एक बेटा है। उनकी एक बेटी का नाम भार्गवी कुमारी मेवाड़, दूसरी का नाम पद्मजा कुमारी मेवाड़ और बेटे का नाम लक्ष्यराज सिंह मेवाड़ है। अरविंद सिंह और उनकी पत्नी उदयपुर सिटी पैलेस में रहते हैं। पर्यटन इंडस्ट्री में सबसे समृद्ध माने जाने वाले महाराजा अरविंद सिंह के पास उदयपुर में प्राचीन कारों का एक संग्रहालय भी है। मैसूर का वाडियार राजवंश। वाडियार राजवंश का इतिहास भगवान कृष्ण के यदुवंशी वंश के समय का है। श्री कृष्ण ने एक बार मैसूर राज पर शासन किया था। आपको जानकर हैरानी होगी कि सन 1612 में विजयनगर की रानी अलमेलम्मा ने वाडियार वंश को सिंहासन पर जबरन कब्जा करने के चलते श्राप दिया था। महारानी ने मरने से पहले कहा था कि इस वंश के राजा रानी के कभी बच्चे नहीं होंगे। तब से अब तक लगभग 400 सालों से वाडियार राजवंश में कभी भी राजा को संतानों के तौर पर पुत्र नहीं हुआ। राजा रानी अपने वंश की परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए परिवार के किसी दूसरे सदस्य को गोद लेते हैं।
वर्तमान में वाडियार वंश के मुखिया यदुवर कृष्णदत्त चामराजा वाडियार हैं। यदुवीर भी प्रत्यक्ष उत्तराधिकारी नहीं हैं, उन्हें भी इसी परंपरा के तहत गोद लिया गया है। राजकुमार यदुवर की शादी डूंगरपुर की राजकुमारी त्रिशिका कुमारी सिंह से हुई है। यदुवीर और त्रिशिका कुमारी का एक बेटा है। यदुवीर के चाचा श्रीकांत दत्त वाडियार थे। श्रीकांत मैसूर के प्रसिद्ध रॉयल सिल्क के मालिक थे। श्रीकांत दत्त की मौत के बाद यदुवीर की रॉयल सिल्क के मालिक हैं। जयपुर का शाही परिवार राजपूत वंश के वंशज महाराजा भवानी सिंह जयपुर के अंतिम नाम मात्र के प्रमुख थे। भवानी सिंह का कोई पुत्र नहीं था, इसलिए उन्होंने साल 2002 में अपनी बेटी दिया कुमारी के बेटे पद्मनाभ सिंह को अपना उत्तराधिकारी मान लिया। भवानी सिंह की मृत्यु के बाद पद्मनाभ को अनौपचारिक रूप से तेरह वर्ष की उम्र में ही जयपुर के महाराजा के रूप में ताज पहना दिया गया। दरअसल पद्मनाभ राष्ट्रीय स्तर के पोलो खिलाड़ी हैं और फैशन की दुनिया का जाना पहचाना नाम है। आपको जानकर हैरानी होगी कि जयपुर सिटी पैलेस में एक कमरे की कीमत पाँच लाख सत्तर हजार रुपये है। ये सारा पैसा राजकुमारी दिया कुमारी फाउंडेशन को जाता है। अलसीसर का शाही परिवार। अलसीसर का शाही परिवार ने खेतड़ी के राज पर शासन किया। वर्तमान में ये परिवार के मुखिया महाराजा अभिमन्यु सिंह हैं। राजस्थान के इस शाही परिवार की जयपुर और रणथंभौर में महल हैं। यही नहीं, अभिमन्यु ने अलसीसर पैलेस को एक शानदार हेरिटेज होटल में बदल लिया है। अभिमन्यु काफ़ी लोकप्रिय हैं क्योंकि वह मैग्नेटिक फील्ड्स फेस्टिवल के कोऑर्डिनेटर हैं। उन्हें भारत की का पार्टी प्रिंस भी कहा जाता है। जोधपुर का शाही परिवार। जोधपुर पहले राठौरों द्वारा शासित था। इसकी स्थापना आठवीं शताब्दी में हुई थी। महाराजा गज सिंह इस राज के वर्तमान शासक हैं। महाराजा गज सिंह राज्यसभा के सदस्य थे। उन्होंने त्रिनिदाद और टोबैगो में भारतीय उच्चायुक्त के रूप में कार्य किया था। वह अपनी पत्नी महारानी हेमलता राजे और बच्चों के साथ उम्मेद भवन पैलेस में रहते हैं। इसके अलावा वे मेहरानगढ़ किले के भी मालिक हैं। ये भी बता दें कि उम्मेद भवन दुनिया के सबसे बड़े निजी आवासों में से एक है। इसका एक हिस्सा पर्यटकों के लिए खुला है, बाकी महल का प्रबंधन परिवार के पास साझेदारी में ताज ग्रुप ऑफ होटल्स द्वारा किया जाता है। महाराजा गज सिंह के एक पुत्र राजकुमार शिवराज सिंह और राजकुमारी शिवरंजनी सिंह हैं।
बड़ौदा का शाही परिवार गायकवाड़ शाही परिवार। गायकवाड़ ने 18वीं शताब्दी की शुरुआत से ही बड़ौदा में सत्ता संभाली थी। महाराजा रणजीत प्रताप सिंह गायकवाड़ की मृत्यु के बाद उनके पुत्र समरजीत सिंह उत्तराधिकारी बने। साल 2012 में उन्हें लक्ष्मी विलास पैलेस में महाराजा का ताज पहनाया गया था। तब वह सिंहासन पर बैठे तो उन्होंने अपने चाचा संग्राम सिंह गायकवाड़ से मिलकर बीस हजार करोड़ रुपए से अधिक की कानूनी विरासत के विवाद को सुलझाया था। इस सौदे में समरजीत सिंह को मोतीबाग स्टेडियम, महाराजा फतेह सिंह संग्रहालय, एक सौ सतासी कमरों वाला लक्ष्मी विलास पैलेस, राजा रवि वर्मा की पेंटिंग्स और अन्य शाही सामानों सहित 600 एकड़ की अचल संपत्ति का स्वामित्व भी मिला। वह गुजरात और बनारस में 17 मंदिरों के ट्रस्टों का प्रबंधन भी करते हैं। इसके साथ ही समरजीत सिंह एक क्रिकेटर भी हैं। उन्होंने रणजी ट्रॉफी में अपने राज्य का प्रतिनिधित्व भी किया है। इनकी पत्नी महारानी राधिका राजे हैं और दो बेटियाँ हैं। Radhika Raje CDS art foundation की निर्देशक भी हैं।